नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। खबरों का रुख कर लेते हैं। यूपी के पीलीभीत में भारतीय किसान यूनियन टिकैत के प्रदेश प्रमुख महासचिव विजेंद्र सिंह यादव ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस शहर की मंडी समिति के गेस्ट हाउस में आयोजित की गई थी और ऐसे में बता दें, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भाकियू टिकैत के प्रदेश प्रमुख महासचिव विजेंद्र सिंह यादव ने केंद्र सरकार पर किसान विरोधी काले कानून को लेकर विरोध किया और मोदी सरकार पर जमकर निशाना भी साधा। उन्होंने कहा कि दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर पर किसान पिछले कई महीनों से बैठे हैं, पर आज तक मोदी जी बात करने नहीं आए। फिलहाल किसान यूनियन की तरफ से सरकार को 4 सितंबर तक का समय दिया गया है कि आप अगर हमारी बात नहीं मानेंगे, समाधान नहीं करेंगे तो 5 सितंबर से बीजेपी का बहिष्कार करना शुरू कर दिया जाएगा। जो पार्टी बीजेपी को हराना चाहती है हम उसका सपोर्ट करेंगे और लोगों को जागरूक करेंगे कि बीजेपी को वोट न दे। तो बता दें, लगातार किसानों का आंदोलन जारी है। ऐसे में भाकियू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और सीधे तौर पर कहा कि अगर हमारा समाधान नहीं निकला तो बीजेपी का हम बहिष्कार करेंगे और इसका नतीजा बीजेपी को विधानसभा चुनाव में देखने के लिए मिल सकता है। और साथ ही लोगों को जागरूक भी करेंगे कि वो बीजेपी को वोट न दे और वहीं जो सरकार बीजेपी को हराना चाहती है उस सरकार का साथ भी हम देंगे, उस पार्टी का साथ भी हम देंगे जो बीजेपी को हराना चाहती है। और किसानों ने ये भी आरोप लगाया कि इतना समय हमें हो गया है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार भी आकर हमसे बातचीत नहीं की है। और आप बता दें आपको, आज किसान आंदोलन के पूरे 9 महीने हो गए हैं। 26 नवंबर 2020 से यह आंदोलन शुरू हुआ था और ठीक आज 9 महीने किसान आंदोलन को पूरे हो चुके हैं। ऐसे में 5 सितंबर तक का किसानों ने ये समय सरकार को दिया है कि सरकार अगर हमारी बात नहीं मानती तो 5 सितंबर के बाद सरकार को हम ये नतीजा देखना पड़ेगा। साथ ही हम बीजेपी का बहिष्कार भी करेंगे।
रणनीति ये है, 5 तारीख में हमारी महापंचायत हो रही है, उसमें इनके बहिष्कार का ऐलान करेंगे। लोकतंत्र में अहंकार का स्थान नहीं होता है। ये कोई राजा महाराजा नहीं है, इन्हें हमारी दी हुई सत्ता है। किसान बोना भी जानता है और काटना भी जानता है। हम ही सत्ता से वापस लाएंगे, हम नहीं पहुंचाएंगे। 80% लोग बीजेपी को वोट देने वाला बैठा है वहां, वो अपने को कोस रहा है, अपने को माफ नहीं कर पा रहा है वो। तो और ये भी बता दें, इन कानूनों को सरकार ही वापस लेगी, ये ना लेगी तो 3 साल बाद अगली लेगी, लेकिन हम लोग हिलने वाले नहीं हैं। ये कानून हमारे बच्चों का और हमारे गले का फंदा है, हमारे बच्चों को मजदूर बनाने वाले हैं, हमारी भूमि हड़पने वाले हैं। आप बताइए, हमें हाईकोर्ट जाने का अधिकार नहीं?
चलिए ज्यादा जानकारी के साथ पीलीभीत से हमारे संवाददाता प्रांजल गुप्ता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रांजल, क्या क्या किसानों ने कहा है? किसानों ने साफ तौर पर यह कह दिया कि अगर सरकार हमारी बात नहीं मानेगी, हमारी बात का समाधान नहीं निकालेगी तो साफ तौर पर बीजेपी का बहिष्कार होगा। और क्या कुछ बातें किसानों की तरफ से कही गई हैं?
आयोजन किया, जो कि मंडी समिति गेस्ट हाउस में इसका आयोजन किया गया। वहीं आपको बता दें कि इन्होंने सीधे तौर पर जो आरोप लगाए हैं कि जिस तरीके से दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर पर जो लगातार पिछले 9 महीने से जो किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहां पर जो है ना तो कोई सरकार का कोई नुमाइंदा वहां पर उनसे बात करने आया, ना ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनको देखने आए, बात करने आए।
जी
तो सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि 5 सितंबर तक का हमने सरकार को जो है समय दिया हुआ है कि 5 सितंबर तक संयुक्त मोर्चा का अगर नहीं बात करते तो 5 सितंबर को संयुक्त मोर्चा की मुजफ्फरनगर में एक महापंचायत होनी है, जिसमें भारी संख्या में लोग इकट्ठे होंगे और सरकार जो लगातार जो किसान विरोधी काले कानून और ये सब चीजें वापस अगर नहीं लेती है तो इसके बाद जो है हम सीधे जो है बीजेपी सरकार का बहिष्कार करेंगे।
जी
साथ ही जो पार्टी बीजेपी को हराना चाहती है हम उसका समर्थन करेंगे, उसका साथ देंगे।
जी प्रांजल, कहीं ना कहीं देखिए अब विधानसभा चुनाव भी यूपी में आने वाले हैं, ऐसे में सबसे बड़ा मुद्दा ये बन जाता है क्योंकि पिछले 9 महीने से किसान जो हैं वो सरकार से नाराज है, तो ऐसे में सरकार के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती भी है कि किसी न किसी तरह किसानों को मनाया जाए विधानसभा चुनाव से पहले, क्योंकि अगर किसान इसी तरह से नाराज हुए तो इसका खामियाजा सरकार को भुगतना पड़ सकता है।
जी, आपको बताना चाहेंगे जिस तरीके से लगातार किसानों का जो प्रदर्शन गाजीपुर बॉर्डर पर लगातार चल रहा है, तो उसको लेकर तमाम जो है मंत्री, भाजपा सरकार के जो मंत्री हैं वो लगातार किसानों से बात करने के लिए पीलीभीत का दौरा भी कर रहे हैं। तो इस दौरान जब दौरे के दौरान जब कोई भी मंत्री यहाँ पर आते हैं तो उनको काले झंडे दिखाकर उनका विरोध प्रदर्शन किया जाता है। हालांकि वो यहाँ बताने आते हैं, समझाने आते हैं, किसानों से बात करने के लिए आते हैं, तो उनको उनकी कोई बात नहीं सुनी जाती और उनका जो है काले झंडे दिखाकर उनका विरोध प्रदर्शन किया जाता है।
जी
इसी दौरान प्रशासन उन पर मुकदमे भी दर्ज करा रहा है। लगातार कई किसानों पर जो है यहाँ मुकदमे भी दर्ज हुए हैं। भाई विपक्षी पार्टी अगर समाजवादी पार्टी की अगर बात की जाए, समाजवादी पार्टी के नेताओं पर भी जो है इसी वजह से जो है तमाम मुकदमे जो है लगाए गए हैं। तो साफ तौर से जो प्रदेश प्रमुख महासचिव जो विजेंद्र सिंह यादव जो यहाँ आए और उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया, तो उन्होंने साफ तौर से कहा कि हम पे चाहे कितने ही मुकदमे लगवा दो, हम ना पीछे हटने वाले हैं, ना ही हम दिल्ली छोड़कर आने वाले हैं। जब तक हमारी बात नहीं सुनी जाएगी, हमारी समस्याओं का समाधान नहीं किया जाएगा, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं।
जी प्रांजल, और देखिए प्रांजल, आज किसान आंदोलन को पूरे 9 महीने भी हो चुके हैं, तो क्या ऐसे में पीलीभीत में किसान क्या कुछ कार्यक्रम करने वाले हैं?
इसीलिए उन्होंने 5
क्योंकि आज जो है किसानों की तरफ से 2 दिन का सम्मेलन किया जा रहा है, दिल्ली के जो अलग अलग बॉर्डर्स चल रहे हैं, ऐसे में वहां पर एक सम्मेलन हो रहा है। पीलीभीत के किसान आज क्या कुछ करने वाले हैं?
जी, पीलीभीत की अगर बात की जाए तो पीलीभीत का अभी हाल फिलहाल में ऐसी कोई अपडेट नहीं है किसानों को लेकर, लेकिन अभी हाल ही में कुछ दिन पहले जो है किसान यहाँ से जो है रवाना हुए हैं दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर के लिए।
जी
लेकिन अभी फिलहाल जो पूनम पंडित जिसका आजकल बहुत ज्यादा चल रहा है, तो उसके साथ में जो है काफी भारी संख्या में यहाँ से किसान जो है रवाना दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर के लिए हुए हैं। लेकिन अभी हाल फिलहाल की कोई अपडेट ऐसी नहीं है कि आज किसानों का कोई सम्मेलन में शामिल होने जा रहा हूँ या कुछ इस तरह की कोई अपडेट अभी फिलहाल नहीं है।
जी
लेकिन इस
जी चलिए प्रांजल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो पीलीभीत का पूरा मामला है जहां पर किसानों ने, भाकियू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ऐसे में सीधे तौर पर बीजेपी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि अगर बीजेपी सरकार ने हमारी बात नहीं मानी, हमारी समस्या का समाधान नहीं निकाला तो बीजेपी का बहिष्कार किया जाएगा और जो पार्टी बीजेपी को हराना चाहती है उस पार्टी का हम पूरी तरह से साथ देंगे, लोगों को जागरूक करेंगे कि आने वाले चुनाव में बीजेपी को वोट न दे। uttar pradesh में अभी विधानसभा चुनाव में समय है, लेकिन uttar pradesh में बीजेपी को घेरने का विपक्ष एक भी मौका नहीं छोड़ रहा है। जहां एक और कई राज्यों में विपक्ष की तरफ से बीजेपी को घेरने के लिए लगातार महंगाई और कई मुद्दों को लेकर प्रदर्शन हो रहा है, वहीं अब इटावा में आम आदमी पार्टी ने भी बीजेपी के खिलाफ बिगुल बजाते हुए बीजेपी को सत्ता से हटाने की कवायद में जुट गई है। ये तीन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, मऊ, इटावा, हरदोई की, जहां पर तीनों जगह अलग अलग आप कार्यकर्ताओं की तरफ से प्रदर्शन किया गया। वहीं आपको बता दें, आम आदमी सांसद संजय सिंह की तरफ से जल योजना में घोटाले का खुलासा करने के बाद आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अलग अलग जिलों में प्रदर्शन किया है। मऊ में भी किया गया प्रदर्शन और इटावा में भी किया गया, हरदोई में भी प्रदर्शन किया गया और ऐसे में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मटका फोड़ गद्दी छोड़ आंदोलन के तहत नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। साथ ही जल जीवन मिशन के अंतर्गत हुए 30,000 करोड़ के घोटाले को लेकर भी आम आदमी पार्टी ने हाथों में तख्ती लेकर ये प्रदर्शन किया। बता दें, आप पार्टी के कार्यकर्ताओं की तरफ से ये uttar pradesh सरकार में मंत्री महेंद्र सिंह पर जल जीवन मिशन के अंतर्गत हुए घोटाले की जांच कराए जाने की मांग की जा रही है। ऐसे में प्रदेश में गरीबों को घर घर जल देने की योजना में घोटाला किया गया था और ऐसे में आम आदमी पार्टी की तरफ से ये प्रदर्शन सिर्फ इटावा तक ही सीमित नहीं रहा, बल्कि प्रदेश के कई जिलों जैसे कि हरदोई, हमीरपुर, इटावा, मऊ में भी ये प्रदर्शन किया गया। इसी के तहत मऊ में भी आम आदमी पार्टी के लोगों की तरफ से सरकार के खिलाफ मटका फोड़ आंदोलन का आह्वान किया गया, वहीं इस बात की खबर होते ही भारी संख्या में पुलिस ने मौके पर पहुंचकर पूरी कलेक्ट्रेट परिसर को छावनी में तब्दील कर दिया था। वहीं आम आदमी पार्टी के लोगों की तरफ से जब मटका फोड़ने गए तो पुलिस ने उन्हें रोक लिया, जिसके बाद आम आदमी पार्टी के लोगों ने सिटी मजिस्ट्रेट को शांतिपूर्वक ज्ञापन देकर प्रदर्शन को समाप्त कर दिया था। तो ये तीन तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, मऊ, इटावा, हरदोई की, जहां पर बीजेपी के खिलाफ आम आदमी पार्टी का ये जोरदार प्रदर्शन देखने को मिला और आम आदमी पार्टी ने मटका फोड़ गद्दी छोड़ आंदोलन को लेकर ये प्रदर्शन भी किया। साथ ही बता दें, जल योजना में घोटाले को लेकर ये प्रदर्शन किया गया है।
इसमें एक बात है कि विभाग दो हैं, जल निगम है और एक जल जीवन मिशन है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत जो योगी आदित्यनाथ जी के बहुत करीबी मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह जी हैं, वो देख रहे हैं। तो इसके अंदर एक घोटाला पाया गया है। हमारे वरिष्ठ नेता माननीय संजय सिंह जी ने इस घोटाले को उजागर किया है। इन्होंने बहुत भारी घोटाला किया है इस जल जीवन मिशन के अंतर्गत, जिसमें 30,000 का घोटाला इन्होंने उजागर किया है हमारे माननीय सांसद संजय सिंह जी ने। हाँ, 30,000 करोड़ का। तो इसमें क्या करते हैं ये लोग कि जल जीवन मिशन के अंतर्गत इन्होंने देखते हैं कि मिट्टी भराई का कार्य जैसे जल निगम करा रहा है 150 रुपये प्रति घन मीटर के हिसाब से, और जल जीवन मिशन के अंतर्गत ये कराया गया है 521 रुपये।
हम लोग सरकार के विरुद्ध जो जल निगम और जल जीवन मिशन के अगेंस्ट में जो काम हुआ है उसके पक्ष में हम लोग उसके विरोध में हम लोग यहाँ अपना पक्ष रख रहे हैं, ठीक है। और उसमें बहुत सारी विसंगतियाँ हुई हैं, 30 से 40% प्राइस इंक्रीज हुई है, उसी प्राइस को लेकर के हमें दिक्कत है। हम चाहते हैं कि सरकार इस पर सीबीआई जांच करे, तमाम जो भी गठन करना है, जैसे भी करना है, ये जांच करके लोगों को बताएं, जनता को अपना स्टैंड दें। ये प्रदेश में, uttar pradesh में ही हुआ है ना, uttar pradesh के सारे जिलों से हमारे पास रिपोर्ट है, हमारे पास साक्ष्य है, उसका पेपर से सारे प्रेजेंट होगा और जो है उसको हम लोग मीडिया को ऑलरेडी दे चुके हैं। ये चीज़ आपके पास प्रेजेंट।
मटका फोड़ने की बात कही गई थी, मटका नहीं फोड़ा आप लोगों ने।
मटका हम लोग पढ़ेंगे।
चलिए ज्यादा जानकारी के साथ मनोवर चौहान हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनोवर, जिस तरह से आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने यूपी के अलग अलग जिलों में प्रदर्शन किया है, किस चीज को लेकर ये किया है और जल जीवन मिशन जिसके अंतर्गत ये घोटाला बताया जा रहा है, आखिर ये है क्या?
देखिए पारुल, दरअसल बता दूं आपको, जो सरकार है उसके खिलाफ नारेबाजी लगातार जो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता है प्रदर्शन कर रहे हैं।
जी।
जिला मुख्यालयों पर, तहसीलों पर पहुंचकर यूपी भर में जो आम आदमी पार्टी के लोग हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं। दरअसल उनका कहना है कि सांसद संजय सिंह ने यूपी के जल जीवन मिशन के क्रियान्वयन में हजारों करोड़ रुपए के घोटाले का भंडाफोड़ किया है।
जी।
उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश सरकार में जल शक्ति मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह व अन्य अधिकारियों ने हजारों करोड़ों के घोटाला किया है। इस मिशन का ठेका रश्मि टेलीमिक्स नामक कंपनी को दिया गया था।
जी।
उन्होंने बताया कि केंद्रीय आर्थिक सूचना ब्यूरो ने इसकी जांच में पाया था कि कंपनी में फर्जी निवेश और फर्जी कंपनियां बनाने में लिप्त है। यानी कि इस तरह के आरोप लगाते हुए जो uttar pradesh के अंदर तमाम आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता है वो प्रदर्शन कर रहे हैं। राज्यपाल को घोटाले के आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग को लेकर प्रदर्शन जारी है। अब ऐसे में समझ सकते हैं कि किसी भी प्रकार का कोई घोटाला या किसी प्रकार का कोई आरोप uttar pradesh में किसी भी पार्टी पर, कोई भी पार्टी अगर सत्ता पर लगाएगी, चूंकि चुनाव नजदीक है, सर पर है, तो ऐसे में हर पार्टी अपनी अपनी ताकत दिखाना चाहती है।
जी
हर पार्टी दूसरी जो कि सत्ताधारी पार्टी है उसकी कमियां गिनाना चाहती है।
जी बिल्कुल मनोवर, विधानसभा चुनाव नजदीक है, इसीलिए आम आदमी पार्टी का इस तरह से एक्शन मोड में आना दिख रहा है, क्योंकि देखिए इससे पहले भी संजय सिंह ने राम मंदिर की जमीन को लेकर भी घोटाले का मुद्दा उठाया था। वो एक बार फिर से आम आदमी पार्टी की तरफ से ये एक और घोटाले का मुद्दा उठाया जा रहा है। सरकार को सीधे तौर पर घेरने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ऐसे में अब चुनाव भी बहुत नजदीक है।
देखिए, बेशक uttar pradesh में आगामी 2022 के चुनाव है, ऐसे में खासतौर से आम आदमी पार्टी धरने और प्रदर्शन के नाम से जानी जाती है और uttar pradesh में अपने उसी रूप को दिखाते हुए, उसी ताकत को दिखाते हुए आम आदमी पार्टी सत्ता पक्ष को घेरने की कोशिश में जुटी है।
जी जी
क्योंकि आम आदमी पार्टी कागजी कार्रवाई पर ज्यादा विश्वास रखती है। आपको मैं बता दूं, पूर्व में भी जब नोटबंदी हुई थी तो uttar pradesh के अंदर खासतौर से पश्चिम uttar pradesh में घूम घूम कर केजरीवाल ने कुछ डॉक्यूमेंट लिए थे और ये बताया था कि ये नोटबंदी बड़ा घोटाला है और उसी को आधार बनाते हुए लगातार पूरे uttar pradesh में केजरीवाल घूमते रहे। इसी प्रकार जो संजय सिंह है वो भी लगातार कागजी कार्रवाई करते हैं और कागजों को निकालते हैं और घोटाले की बात करते हैं।
जी
अब उसी को आधारभूत बनाते हुए एक बार फिर uttar pradesh के अंदर आम आदमी पार्टी के तमाम लोग हैं वो जल घोटाले को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलित हैं और प्रदेश को ये बताना चाहते हैं कि आपकी सत्ताधारी सरकार जो है, पार्टी है, उसमें घोटाले हो रहे हैं, उसको 2022 के चुनाव में नकारिएगा, आम आदमी पार्टी को विकल्प के रूप में इस्तेमाल स्वीकार कीजिएगा। यानी कि विकल्प के रूप में आम आदमी पार्टी uttar pradesh में अपने पैर पसारना चाहती है, अपनी जमीन तलाशना चाहती है, क्योंकि दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार है।
जी
ऐसे में uttar pradesh और Uttarakhand में खासतौर से आम आदमी पार्टी वर्चस्व कायम करना चाहती है, अपनी जमीन तलाशना चाहती है। हालांकि Uttarakhand में काफी हद तक आम आदमी पार्टी इस चीज में कामयाब हुई है, लेकिन चुनाव नजदीक है और चुनाव के बाद ये मालूम पड़ पाएगा पारुल कि आम आदमी पार्टी इस चीज में कितनी हद तक कामयाब हुई है। क्योंकि धरने प्रदर्शन करके घोटाले बताना कहीं ना कहीं पार्टी जो सत्ताधारी पार्टी है उसको उसकी कमियां गिना करके लोगों को बताने की कोशिश की जा रही है कि हमारे पर विश्वास कीजिएगा, हम साफ पाक है, हम दिल्ली में अच्छी सरकार चला रहे हैं, uttar pradesh में भी ऐसी सरकार चलाएंगे।
जी
इसी प्रकार के जो लगातार Uttarakhand और uttar pradesh है उसमें लगातार जो आम आदमी पार्टी है वो प्रदर्शन कर रही है। Uttarakhand में भी कई तरह की बातें आम आदमी पार्टी लेकर आ रही है, 300 यूनिट बिजली फ्री की बात की जा रही है और वहां पर एक बाकायदा पोस्टर भी लगाए गए हैं जो अजय कोठियाल है।
जी बिल्कुल। और मनोवर, सिर्फ आम आदमी पार्टी का जो एक मेन मुद्दा कहें वो यही होता है कि फ्री बिजली देना, यानी कि आम आदमी पार्टी हमेशा यही सोचती है कि अगर हम लोगों को फ्री बिजली देंगे उससे ही लोग जो है वो खुश हो जाएंगे और आम आदमी पार्टी को वोट करेंगे।
बेशक uttar pradesh के अंदर भी और Uttarakhand के अंदर भी जो है अब सभी पार्टी, आम आदमी नहीं, सभी पार्टी ये कह रही है कि हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। उधर शिवपाल यादव ने भी मेरठ में आकर के कहा था, जाकर के 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, हर उस बेटी को 5 लाख रुपए देंगे जो बीए पास आउट करेगी।
जी
और ऐसे ही अब आम आदमी पार्टी ने भी uttar pradesh के अंदर अपना वर्चस्व कायम करने के लिए इस तरह के जो वादे हैं वो करने शुरू कर दिए हैं और जो प्रदेश में सरकार की कमियां हैं, खामियां हैं, उनको गिनाना शुरू कर दिया है। और इसीलिए पारुल शायद प्रदेश भर के जिला मुख्यालय, तहसीलों पर पहुंचकर आम आदमी पार्टी ने बड़े स्तर पर uttar pradesh के अंदर प्रदर्शन किए हैं, राज्यपाल को ज्ञापन सौंपे हैं और घोटाले की जांच की मांग को लेकर जो आरोपी हैं उन पर कार्रवाई की मांग की है।
जी
लेकिन ऐसे में चुनाव नजदीक है, जाहिर तौर पर ये अब चीजें निकल कर आती रहेंगी और इस तरह के आरोप लगते रहेंगे। लेकिन देखना यह भी होगा अगर घोटाले की जांच होती है तो क्या आम आदमी पार्टी के द्वारा जो कहा जा रहा है वो सच है या नहीं, ये भी साफ हो जाएगा। और जिस तरीके से आम आदमी पार्टी इस बात को उठा रही है और कहीं ना कहीं अगर ऐसा सत्यता इसमें निकलती है तो इसका क्या लाभ आम आदमी पार्टी उठा पाएगी या नहीं, ये चुनाव के बाद देखना होगा।
जी
क्योंकि चुनाव में ज्यादा वक्त तो नहीं है, लेकिन इतना वक्त जरूर है कि ये जनता जान ले कि आम आदमी पार्टी जिस बात को कह रही है वो सही है या गलत है। बहरहाल देखना ये भी होगा पारुल कि आम आदमी पार्टी जिस तरीके से uttar pradesh में अपनी जमीन तलाशने की कोशिश कर रही है, क्योंकि यहाँ दो रीजनल पार्टी सपा बसपा का वर्चस्व है और खासतौर से uttar pradesh के अंदर भाजपा की सरकार है, तो भाजपा को हटा पाना किसी के ऐसा बस की बात नहीं है।
जी
तो थर्ड मोर्चे की बात की जा रही थी, अब उधर थर्ड मोर्चा अगर छोड़ दिया जाए तो उधर तीसरी तरफ आम आदमी पार्टी विकल्प के तौर पर आना चाहती है।
जी बिल्कुल
लेकिन uttar pradesh में आकर राजनीति करना कोई आम आसान बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर धार्मिक और सामाजिक एतबार से उसके दृष्टिकोण से राजनीति होती है और आम आदमी पार्टी केवल घोटाले के आरोप लगाकर उसकी जांच की मांग को लेकर लोगों से वोट नहीं ले सकती, क्योंकि जब यहाँ वोट होती है uttar pradesh के अंदर तो लोग धार्मिक और सामाजिक एतबार से, और तीसरे अगर बात की जाए लोगों का जो कहना होता है तीसरे नंबर पर आता है विकास, उससे पहले धार्मिक और सामाजिक और तीसरे नंबर पर विकास। क्योंकि आम आदमी पार्टी केवल विकास की बात करती है, लेकिन यहाँ uttar pradesh के अंदर विकास के नाम पर चुनाव नहीं होता है। दुनिया जानती है यहाँ धार्मिक आधार होता है, सामाजिक आधार होता है और तीसरे नंबर पर आता है विकास।
जी
क्या आम आदमी पार्टी इस विकास की बात को लेकर क्या चुनाव में आएगी या चुनाव जीत पाएगी, ये देखने वाली बात होगी। अगर विकास पर चुनाव होता तो शायद uttar pradesh के अंदर समाजवादी पार्टी की जो सरकार थी वो जाती ही नहीं, क्योंकि अपने दौर में अखिलेश यादव ने बड़े स्तर पर विकास कार्य कराए थे और उन्होंने कहा था कि हम विकास के नाम पर ही चुनाव लड़ेंगे, लेकिन धराशायी हो गए, 2017 के चुनाव में हार गए, विकास के नाम पर कुछ हाथ नहीं लगा, क्योंकि यहाँ धार्मिक और सामाजिक आधार चलता है।
जी मनोवर, बिल्कुल, अब ऐसे में यही देखना होगा कि ये जो घोटाला की बात जो है आम आदमी पार्टी की तरफ से की गई है कितना सही होता है, और जब जांच होगी इसमें साफ तौर पर पता चल जाएगा कि कितनी सही आम आदमी पार्टी की बात है जो उन्होंने घोटाले की उठाई है।
विकास।
तो चलिए मनोवर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो बीजेपी के खिलाफ ये आम आदमी पार्टी का प्रदर्शन यूपी के अलग अलग जिलों में देखने के लिए मिला, जहां पर जल जीवन में घोटाले की बात आम आदमी पार्टी की तरफ से की गई है और इसी को लेकर कई जगहों पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं की तरफ से प्रदर्शन भी किया गया। जहां एक तरफ ड्राइविंग लाइसेंस लेने के लिए पहले लोगों को आरटीओ कार्यालय के बाहर लंबी लंबी लाइनें लगानी पड़ती थी और अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता था, लेकिन अब आवेदकों को घर बैठे ही लर्नर लाइसेंस मिल सकेंगे और लोगों को आरटीओ कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। सरकार की इस महत्वाकांक्षी योजना का ट्रायल भी बाराबंकी में शुरू हो गया है। पोर्टल अपडेट हो चुका है। सफल ट्रायल के बाद राजधानी लखनऊ समेत पूरे प्रदेश में इस व्यवस्था को लागू कर दिया जाएगा और इससे आवेदकों को एक बड़ी राहत भी मिलेगी, क्योंकि आवेदन और फीस जमा करने की ऑनलाइन व्यवस्था है और ऐसे में आरटीओ कार्यालय में दी जाने वाली परीक्षा भी अब ऑनलाइन ही सुनिश्चित कराने को कहा गया था। इसे लेकर एनआईसी ने पोर्टल अपडेट भी कर दिया है। ये रिपोर्ट देखिए। घर बैठे ड्राइविंग लाइसेंस लेने के लिए आवेदक अपनी पूरी प्रक्रिया parivahan.gov.in पर जाकर ऑनलाइन पूरी कर सकते हैं। आधार से लिंक करते ही आवेदक का पूरा ब्यौरा सामने होगा और आवेदकों को कागजातों की जांच के लिए नहीं जाना पड़ेगा। फीस जमा करने, सिग्नेचर अपलोड किए जाने, स्लॉट लेने समेत पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन की जाएगी। आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद आवेदक को ऑनलाइन परीक्षा देनी होगी। इसके लिए उसे एक ट्यूटोरियल दिया जाएगा और लाइसेंस के लिए आवेदक को तय समय के अंदर उसे देखना होगा और उसके बाद उसे परीक्षा देनी होगी। ऑनलाइन परीक्षा में 16 सवाल पूछे जाएंगे, इनमें से 9 को पास करना अनिवार्य होगा। सही होने के बाद आरटीओ उसका निर्धारित समय में अप्रूवल देंगे। जैसे ही आरटीओ लर्नर लाइसेंस पर मोहर लगाएंगे, उसके कुछ देर बाद आवेदक अपने लर्नर लाइसेंस का प्रिंट घर बैठे ही निकाल सकेंगे। स्मार्ट इंटेलिजेंस सिस्टम के तहत परीक्षा की तकनीकी रूप से निगरानी भी की जाएगी।
जी हाँ, जनपद बाराबंकी में लर्निंग लाइसेंस को फेसलेस सिस्टम से किया जा रहा है। अभी तक जो प्रचलित व्यवस्था है उसमें आवेदक को कार्यालय मतलब आरटीओ कार्यालय में 3 स्तर पर उसको आना पड़ता है एक ही दिन में, लेकिन तीनों प्रोसेस अपनाया ना जाता है। जैसे अब आवेदन करने के पश्चात उसको अपॉइंटमेंट मिलेगा, अपॉइंटमेंट के दिन आवेदक कार्यालय आकर के फॉर्म की स्क्रूटनी करवाएगा, एक चीज़ हो गया। स्क्रूटनी कराने के पश्चात उसको बायोमेट्रिक करानी होती थी, उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। बायोमेट्रिक कराने के पश्चात आपको टेस्ट, जो कार्यालय का कंप्यूटर सेक्शन है वहाँ पे टेस्टिंग होती है, टेस्ट देना होगा, अब इससे भी छुटकारा मिल जाएगा। नई प्रक्रिया में आवेदक केवल ऑनलाइन आवेदन करेगा, आवेदन करने के बाद उसका फॉर्म हमारे सिस्टम पर चला आएगा। इसमें जिसका form first come first serve basis पर होगा, यानी कि जिसका फॉर्म पहले अप्लाई होगा उसका पहले स्क्रूटनी होगा।
बाराबंकी के आरटीओ ने बताया कि एसआईटी ने पोर्टल को अपग्रेड कर दिया है। परिवहन आयुक्त के निर्देश के बाद इसे शुरू करा दिया गया है। बाराबंकी कार्यालय में इसका ट्रायल चलेगा और परीक्षण के बाद इसे प्रदेश के कई अन्य जिलों में लागू किया जाएगा। Bureau report, News World India.